हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले TVS Apache RTR 200 4V E20 के बारे में। जी दोस्तों, फाइनली ये बाइक इंडियन मार्केट में E20 के साथ में आ चुकी है। बहुत सारे लोग अफवाह फैला रहे थे कि भाई ये बाइक डिसकंटिन्यू हो जाएगी, पर आप देख पा रहे हैं यहाँ पे E20 norms के साथ में ये इंडियन मार्केट में आ चुकी है। सो आज के इस वीडियो में दोस्तों इस बाइक का complete review करने वाले हैं। क्या price आती है, क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या बजट में आप इस बाइक को खरीद सकते हैं, सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ। सो I hope दोस्तों आज की जो वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो की नोटिफिकेशन भी आप तक पहुँचते रह सके और आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। सो चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के price के बारे में, आपको ये क्या price देखने को मिलती है। बताना चाहूँगा दोस्तों R T R two hundred four V में आपको दो ऑप्शन आते हैं, एक आप सिंगल चैनल एबीएस वाली ले सकते हैं और एक आप डुअल चैनल एबीएस वाली भी ले सकते हैं। सिंगल चैनल एबीएस वाली एक्स रूम price आती है one lakh forty one thousand और डुअल चैनल एबीएस वाली आती है one lakh one lakh forty six thousand, यानी कि लगभग सिर्फ और सिर्फ पाँच हज़ार रुपये का price डिफरेंस मिलता है। तो मैं आपको यही सजेशन दूंगा कि सिंगल चैनल एबीएस के साथ में मत जाओ, safety is first priority, go for dual channel anti lock braking system model. ये आपके मतलब आ, फ्यूचर में भी अच्छा रहेगा और आपके सेफ्टी के लिए भी ज़्यादा बेहतर रहेगी। तो डुअल चैनल एबीएस के साथ में आपको जाना चाहिए। चलिए review में आते हैं। सबसे पहले दोस्तों इस बाइक की फ्रंट लाइट में आते हैं। अब आप देखेंगे फ्रंट लाइट में सबसे पहले आपको बाइक के बीच सेंटर में एलईडी जो डीआरएल लाइट है वो आपको बाइक में देखने को मिलती है। एंड मेन लाइट में दोस्तों इस बाइक में आपको फुली जो एलईडी लाइट है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलता है, जो कि दो पार्ट में लाइट है, वन एंड टू। इसकी लाइट की इल्यूमिनेशन एंड जो विजिबिलिटी दोस्तों rtr की वो आपको काफ़ी अच्छी मिलेगी। I don't think कोई भी एक्स्ट्रा फॉग लाइट लगाने की आपको नीड है इस बाइक में। जो टन सिंगल लैम्प है वो आपको बाइक में बल्ब देखने को मिल जाते हैं और आप लाइट की क्वालिटी देख पा रहे हैं भाई कितनी अच्छी क्वालिटी कंपनी ने यहाँ पे प्रोवाइड किया है। दोस्तों सस्पेंशन में इस बाइक में आपको फ्रंट में सोआ के सस्पेंशन देखने को मिलते हैं। हालांकि this is telescopic suspension, USD होते तो ज़्यादा बेहतर हो सकते थे, बट कंपनी ने सोआ के सस्पेंशन दिया है कि भाई चलो टेलीस्कोपिक दे रहे हैं तो थोड़े प्रीमियम दे दे, तो कंपनी ने यहाँ पे सोआ यूज़ किया है। फ्रंट में इस बाइक में नाइन्टी नाइन्टी नब्बे नब्बे की जो टायर साइज है वो आपको फ्रंट में देखने को मिलेगी। ब्रेकिंग में आते हैं। ब्रेकिंग में दोस्तों आपको बता दूं ये dual channel anti lock braking system वाली, तो इसमें आपको डुअल चैनल एबीएस देखने को मिलता है। और अगर बात करें प्लेट साइज के बारे में तो फ्रंट में टू सेवेंटी, दो सौ सत्तर एम एम की जो प्लेट साइज है दोस्तों बाइक में फ्रंट में कंपनी ने यूज़ किया है, यानी कि जो ब्रेकिंग प्लेट है वो भी आपको बाइक में काफ़ी अच्छी और काफ़ी बड़ी देखने को मिल जाती है। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों अब इस बाइक के इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। आपको बता दूं दोस्तों इंजन टाइप में आप लोगों को इस बाइक में जो है one nine seven point seven C C का, यानी कि one ninety seven point seven C C का oil cool single cylinder four stroke four वाला जो इंजन है वो आपको यहाँ पे बाइक पे देखने को मिलता है। बात करें पावर एंड टॉर्क के बारे में दोस्तों, ये मैक्सिमम पावर में 20.82 का पीएस पावर जनरेट करती है एंड 17.25 का जो इंटरमीडिएट टॉर्क है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल रहा है, यानी कि इस बाइक में आपको पावर एंड जो टॉर्क है वो भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है, कोई डाउट नहीं है। हालांकि दोस्तों आपको बता दूं इसके राइडिंग मोड्स के हिसाब से आप इसके पावर को कम एंड ज़्यादा भी कर सकते हैं। इस बाइक की सबसे खास चीज़ मुझे लगती है।
कूलिंग सिस्टम है oil cooling oil cooler with air ram assistant मिलता है। फ्यूल सिस्टम में रेस ट्यून फ्यूल इंजेक्टर है। बाइक में आपको वन नंबर ऑफ सिलेंडर देखने को मिल जाता है। साथ में दोस्तों इस बाइक में आपको पांच गियर देखने को मिलेंगे। साथ में इसमें आपको जो स्लीपर क्लच है वो भी आपको देखने को मिलेगा। बाइक की जो बोर साइज है वो सिक्सटी सिक्स एम एम की है, स्ट्रोक साइज fifty seven point eight M M की है। साथ में इसमें आपको नंबर ऑफ फोर वॉल्व देखने को नंबर ऑफ फोर वॉल्व मिलते हैं। साथ में इसमें आपको जो आरटी स्लीपर क्लच है वो भी आपको बाइक में देखने को मिल जाता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, कंपनी ने स्लीपर क्लच भी दिया है। प्लस दोस्तों इस बाइक में आप लोगों को जो है E twenty B S six form वाला जो इंजन है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। सो ये तो दोस्तों इस बाइक का complete इंजन स्पेसिफिकेशन। चलिए बात कर लेते हैं इस बाइक के mileage एंड परफॉर्मेंस के बारे में। आपको बताना चाहूँगा ये बाइक मिनिमम आपको लगभग 35 टू 40 के आसपास का mileage इजीली ऑफर कर देती है। जीरो टू हंड्रेड में इस बाइक को लगभग 12 से 13 सेकंड लगते हैं। टॉप स्पीड आपको इसकी 105 kilometre per hour urban and rain mode में मिलेगी और स्पोर्ट्स में जब डालेंगे तो लगभग 130 से 135 किलोमीटर पर आवर के आसपास की टॉप एंड इजिली चले जाती है। अब आते हैं इसकी रियर प्रोफाइल में। सबसे पहले आप टेल लाइट देख पा रहे हैं, यहाँ पे आपको एलईडी टेल लाइट मिल रही है। रियर में दोस्तों कंपनी ने इस बाइक में सी एट जूम के वन थर्टी सेवेंटी के टायर यूज़ किए हैं जो कि सेवनटीन इंच व्हील के साथ में आते हैं। रियर में इस बाइक में आपको 240 एम एम की जो डिस्क प्लेट है वो आपको देखने को मिलेगी। प्लेट इसकी मुझे मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी, परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है प्लेट की। प्लस रियर में दोस्तों इस बाइक में आपको जो मोनोशॉक सस्पेंशन है वो आपको बाइक में रियर में देखने को मिलेगा। बाइक के जो रियर सस्पेंशन है वो भी आपको बहुत अच्छे खासे देखने को मिल जाते हैं। बात करें दोस्तों इस बाइक की सीट के बारे में, तो सीट में आपको इसमें स्प्लिट सीट देखने को मिलता है। ध्यान रखिए इसमें सिंगल सीट नहीं आता, स्प्लिट सीट स्पोर्ट्स बाइक में ज़्यादातर आता ही है और वो काफ़ी अच्छा भी लगता है, कोई डाउट नहीं है। तो यहाँ पे आपको स्प्लिट सीट देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको R T I two hundred four V की ब्रांडिंग भी मिल जाती है। चलिए अब चलते हैं दोस्तों इस बाइक के स्पीडोमीटर की तरफ। दोस्तों स्पीडोमीटर में आपको बता दूं इस बाइक में आपको फुली जो डिजिटल मीटर है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपको काफ़ी सारे फीचर मिलते हैं। सबसे पहले आप की देख लीजिए, कुछ टाइप की की यहाँ पे आपको बाइक में मिलेगी। स्पीडोमीटर में बाइक में आपको फुली डिजिटल मीटर है, जिसमें आपको फीचर में स्पीडोमीटर है, टेकोमीटर है, ट्रिप मीटर है, क्लॉक है, एबीएस लाइट है, फ्यूल गेज है, आरपीएम है, गियर डिस्प्ले है, सर्विस रिमाइंडर है, लो ऑयल इंडिकेटर है, गियर शिफ्ट लाइट है, रेव लिमिटर इंडिकेटर है, लैप टाइमर है। इवन बाइक में आपको बीटी यानी कि ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी मिलता है। साथ में आपको बाइक में थ्री नंबर ऑफ मोड्स मिलते हैं, रेन, अर्बन एंड स्पोर्ट्स। तो भाई फीचर वाइज तो ये बाइक बहुत तगड़ी है। बात करें इसकी डिमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में, बाइक की ओवरऑल लेंथ है दोस्तों two zero five zero M M की, ओवरऑल वीथ है सात सौ नब्बे एम एम की, ओवरऑल हाइट है one zero five zero M M की। ग्राउंड क्लियरेंस है इसकी एक सौ अस्सी एम एम की, सीट हाइट है इसका आठ सौ एम एम का, व्हील बेस है इसका तेरह सौ तिरपन एम एम का, कर्व वेट है वन फिफ्टी टू के जी का, फ्यूल टैंक कैपेसिटी बारह लीटर की है। साथ में फ्यूल रिजर्व कैपेसिटी आपको टू पॉइंट फाइव लीटर के आसपास की देखने को मिलेगी। सो ये था दोस्तों brand new TVS Apache RTR two hundred four V का complete specification review. I hope दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं दोस्तों फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव यू ऑल, जय हिंद, वंदे मातरम।